मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। प्लस आपके भी अगर कोई क्वेश्चन होगी तो वो भी आप पूछ सकते हो, वो भी मैं आपको ज़रूर से ट्राई करूँगा कि सारी क्वेश्चन के जो आंसर है वो आपको इस स्ट्रीम के थ्रू दे दूँ, ठीक है। तो अगर आपको आवाज़ आ रही होगी तो एक बार बता देना कि आवाज़ आ रही है, ठीक है, ताकि मेरे को पता चल जाए कि आवाज़ वगैरह सब ठीक है और फिर हम हमारा जो डिस्कशन है वो करते हैं शुरू, ठीक है। सबसे पहले तो सबको हाय। तो अभी डेट्स एक्सटेंड होने की वजह से पूरी जो प्रोसेस है वो एक्सटेंड हुई है, नहीं तो अभी तक तो सेकेंड राउंड का जो रिजल्ट है वो भी लगने का लग ही गया होता ऑलमोस्ट। तो डेट एक्सटेंड होने की वजह से ऐसा सब हो रहा है, नहीं तो एस पी पी एग्ज़ाम भाई पंद्रह दिसंबर को आ जाएगा। अभी हमारा प्रैक्टिकल का अपडेट आया है तो हमारे प्रैक्टिकल अब ऑनलाइन होने वाले हैं, ऐसा अपडेट आया है। मीन समझ लो भाई कि एग्जामिनेशंस भी ऑनलाइन ही कंडक्ट की जाएगी, ठीक है। अ, फिर है तो ये अभी एग्जामिनेशंस तो ऑनलाइन ही कंडक्ट की जाएगी जैसे आपको पता ही है, ठीक है। और उसके अलावा प्लस जो प्रैक्टिकल्स वगैरह वो भी ऑनलाइन ही कंडक्ट किए जाने वाले, जिनका नया एडमिशन होगा उनके भी ऐसा लग रहा है कि फर्स्ट सेमेस्टर जो है वो ऑनलाइन ही होगी। तो लेट्स सी क्या होता है, बट अभी तो फ़िलहाल यही लग रहा है कि सारी जो चीज़ है वो ऑनलाइन ही कंडक्ट की जाएगी। जब सब कुछ आता है वो मैं आपको बता दूंगा। अगर गाइडलाइंस वगैरह आती है कोई भी यूनिवर्सिटी की तरफ से तो उसके अपडेट्स मैं आपको ज़रूर से दे दूंगा, ठीक है। Six eighty nine point twenty six I I T C S direct second year engineering college in Pune. भाई देखो ये मैं आपको लिस्ट देता हूँ, इसमें से जो नीचे के टेन कॉलेजेस है उनका आप देख सकते हो कट ऑफ, ठीक है। इस बार एक चीज़ आपको देखने को मिलेगा, जहाँ पे कट ऑफ नाइन्टी के आसपास भी जाता है वहाँ पे भी जो न्यू ब्रांचेस है वहाँ पे आपको सी एस आई टी जो है वो मिल रहा होगा या फिर डेटा साइंस वो सारी चीज़ें मिल रही होगी। तो ये सारे कॉलेजेस देख लो, आपको आपको जो कॉलेज है वो मिलने के जो चांसेस है वो मैक्सिमम रहेंगे। और एक बात मैंने आज देखी कि ऑटोनॉमस कॉलेजेस या फिर अच्छे अच्छे कॉलेजेस जिनका एन आर एफ रैंकिंग सौ के आसपास है वहाँ पे भी अगर आप इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स, टेलीकम्युनिकेशन लेते हो तो ईजिली आपको जो कॉलेज है वो कम परसेंटाइल में मिलता है। तो अगर आपको परसेंटाइल कम है और आपका इंटरेस्ट मैकेनिकल्स, इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स या फिर ई एन टी सी में है तो यार ज़रूर जाइए वो ब्रांच के लिए, बहुत बढ़िया कॉलेज आपको है मिल जाएंगे। कॉलेज ऑनलाईन होईल का ऑफलाईन? आता तर सध्या ऑनलाईनच होणार, कारण की जे केसेस वगैरह उसके वजह से जो एग्जामिनेशन है वो ऑनलाइन ही होंगे। सर ए आई डी एस लूँ या ए I am L लूँ? ए आई ले सकते हो भाई, ए आई डी एस ले सकते हो, अच्छा है। डेटा स्ट्रक्चर और डेटा साइंस और क्या बोलते हैं artificial intelligence, you can go for A I and D S. Data science कैसा है वो भी अच्छा रहता है भाई। देखो अगर आप एक स्पेसिफिक डेटा साइंस ही लेते हो तो फिर उतना नहीं है, मैं तो यही बोलूँगा कि C S C data science ऐसी एक ब्रांच रहती है वो आप ले सकते हो, वो आपको और भी सही रहेगी आपके लिए, ठीक है। स्पेसिफिक डेटा साइंस लेते हो तो फिर आपको फिर वही मिलेगा, सिलेबस में भी थोड़ा ज़्यादा डिफरेंस रहेगा as compare to C S C with data science.
Shubham Jhade member of our channel. Sir मुझे रायसोनी नागपुर मिला सीएससी के लिए लेना चाहिए क्या? जो मेन वाला है GS Raisoni college of engineering, अगर वो मिला है तो you can go for that. Sir एक कॉलेज का आईटी कट ऑफ 85 पर क्लोज हुआ है लेकिन मुझे 82 है, तो क्या में मिल जाएगा क्या? देखो अगर सीट्स रही ज़्यादा तो मे बी मिल जाए, बट एक चीज़ मैं आपको बोलूँगा कि अगर आप वो कॉलेज डाल रहे हो तो उसके नीचे और भी जो कॉलेजेस है वो ज़रूर से डाल देना, ताकि आपको जो सेकंड राउंड में कॉलेज है वो लगे। और अगर आपको फर्स्ट राउंड में पहले से ही कॉलेज लगा है तो फिर सेकंड राउंड में ऐसे ही कॉलेज डालना जिनका जो कट ऑफ है वो फर्स्ट राउंड के कट ऑफ से ऊपर जा रहा हो, ठीक है, ताकि आपका डिक्रीमेंट ना हो, इसका ध्यान रखना। फिर twenty one percent can I get E N T C in government college Nagpur? भाई डिपेंड करता है कौन सी कैटेगरी, अगर है O B C open S C वगैरह होगी तो नहीं मिलेगा। Forty nine point five eight caste N T, caste कहाँ गया, fourteen caste N T three A I branch Pune में चाहिए, मिलेगा क्या? मिल सकता है। देखो अगर आप सही एक कॉलेज ढूंढते हो तो मिल भी जाएगा, क्योंकि इस बार जो एक्स्ट्रा न्यू ब्रांचेस आ रही है उनका एन टी का अगर आप कट ऑफ देखोगे तो उतना हाई नहीं है, तो मे भी मिल जाए आपको। बस आपको सही से जो कॉलेजेस का ऑप्शन है वो डालना है। डेटा साइंस ब्रांच कैसी है, ले सकते हो भाई। देखो नया नई ब्रांच है, अभी तक मतलब हमें ना तो प्लेसमेंट देखने को मिला है, ना ही उसके ऊपर जो सिलेबस अपडेट है वो भी देखने को मिला है, ठीक है। जल्दी मैं Pune university, Nagpur university, Mumbai university के सिलेबस का जो अपडेट वीडियो है वो दे दूंगा, जिससे आपको पता चलेगा कि आपको फर्स्ट ईयर में कौन से सारे जो सब्जेक्ट्स है वो सीखने को मिलेंगे। अब कैसा होता है कि फर्स्ट ईयर में जो सब्जेक्ट्स होते हैं वो आपके ब्रांच से रिलेट नहीं होते हैं, वो सबको सेम रहता है। सिविल हो, मैकेनिकल हो, आईटी हो, सीएस हो, कुछ भी हो, आपके इस फर्स्ट ईयर के जो सब्जेक्ट्स है वो सेम होते हैं, जिसकी वजह से हमें इतना तो फ़र्क नहीं पता चलेगा फर्स्ट ईयर में, बट सेकंड ईयर में आपको जो फ़र्क है वो पता चलेगा कि एआई में क्या है, डेटा साइंस में क्या है और सीएससी में क्या है, ठीक है। बट बहुत बड़ा डिफरेंस नहीं रहेगा, जितना मुझे पता है और जितना मैं सुन रहा हूँ, ज़्यादा बड़ा जो डिफरेंस है वो नहीं रहने वाला, ऐसा देखने को मिलेगा। देखते क्या होता है। फिर है अ, मला लो मार्क्स आहे टी एफ डब्ल्यू एस आणि मी अप्लाय केला आहे, नाही पाहिजे टी एफ डब्ल्यू एस तर माझा नंबर लागेल का विदाउट टी एफ डब्ल्यू एस? हाँ लग जाएगा, जो आपकी कैटेगरी होगी उससे लग सकता है, टी एफ डब्ल्यू एस से लग, अगर टी एफ डब्ल्यू एस से करना है तो टी एफ डब्ल्यू एस के ऑप्शन डालो, नॉर्मल करना है तो नॉर्मल के जो ऑप्शन है वो डाल सकते हो, depends on you. Winter exam demo pattern कब आएगा? अ, अभी तक जो साइट है भाई वो अपडेट ही नहीं हुई है, मैं तो चेक रोज़ ही करता हूँ, जब आएगा मैं आपको बता दूंगा। फ़िलहाल तो समर ही दिखा रहा है यहाँ पे, जैसे ही अपडेट होता है मैं आपको ज़रूर से पूरा वीडियो बना के प्लस डेमो एग्जामिनेशंस का अपडेट दे दूंगा। मुझे डी वाई पाटिल पिंपरी में ओपन सी एस के लिए एडमिशन मिला, ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट का कुछ बेनिफिट मिलेगा क्या? अगर आपका ये आपने ई डब्ल्यू एस से अप्लाई किया और अगर आपको सीट ओपन की मिली है तो आपको जो फ़ायदा है वो मिल जाएगा। Cut off of Priyadarshini will increase और डिक्रीज, थोड़ा नीचे ही जाएगा भाई, क्योंकि वहाँ पे जो इंटेक है वो ज़्यादा है, तो जितना मुझे लगता है थोड़ा जो कट ऑफ है वो नीचे ही जाएगा, अब बढ़ने के चांस कम लगते हैं। सर मेरा पहले ही बहुत बड़ा है, क्योंकि पहले सेवेंटी के आस सेवेंटी फाइव सेवेंटी सिक्स के आसपास था और अभी एटी क्रॉस किया है ओपन में, तो कम होने के चांसेस लग रहे हैं। सर मेरा एटी टू है, S C C cat S C कैटेगरी में मुझे आईटी मिला है, किट्स में केडीके में मिल सकता है क्या? 82 पे तो भाई इजीली मिल जाना चाहिए, 82 पे तो और भी अच्छे अच्छे कॉलेज मिल जाएंगे भाई आपको। आप रायसोनी भी देख सकते हो, पलोटी देख सकते हो, वहाँ पे भी मिल जाएगा, क्योंकि 86 तो नॉर्मल सीएससी का था, तो डेटा साइंस एआई वगैरह का तो और भी कम, 82 में आराम से मिल जाएगा, इससे भी अच्छा कॉलेज मिल जाएगा भाई। थोड़ा सही से फॉर्म भरो। और अभी कट ऑफ्स के वीडियो भी मैंने आपको आज बना के दिया नागपुर के स्पेशली, तो वो भी देख लो। प्लस आप अलग अलग कॉलेजेस के जो C S I T branch है वो अगर आपको वही चाहिए तो कट ऑफ निकालो, सही कॉलेज मिल जाएगा यार आपको। तो I got मराठवाड़ा में सी एस मिला है, should I take Sinhagad Vadgaon in second round? दोनों कॉलेजेस अच्छे हैं, ठीक है, अगर आपको जो पसंद है उसमें आप ट्राई कर सकते हो। अगर मराठवाड़ा भी अच्छा कॉलेज है, सिंहगढ़ वड़गांव भी अच्छा है, अगर आपको जाना है बेटरमेंट के लिए you can go for that. First round में कॉलेज नहीं मिला, आ, क्या सेकेंड राउंड के लिए ए I D S C के लिए ट्राई करूँ एन टी एटी नाइन का? अरे भाई एटी नाइन परसेंट पे फर्स्ट राउंड पे कॉलेज नहीं मिला, ऐसे कैसे हो सकता है भाई? 89 एन टी कैटेगरी के लिए तो बहुत बढ़िया परसेंटेज है, ठीक है। मैं तो आपको यही बोलूँगा कि जब आप फॉर्म भरोगे तो जो ऑप्शन है वो सही से डालो, और अभी तो कट ऑफ्स भी आ चुके हैं तो आपको और भी सही से पता चलेगा। मिनिमम ट्वेंटी थर्टी तो ऑप्शन सही सही डालो, और ऐसे मत डालो कि आपको 89 है तो एन टी कैटेगरी के ऐसे कॉलेजेस मत डालो जिनका कट ऑफ 95 के ऊपर जा रहा है, वो लगने के मतलब बिल्कुल भी चांस नहीं रहेंगे और ऐसा कोई लक फैक्टर नहीं रहता जिससे कॉलेज लग सकता है, ठीक है। तो ऐसे डालो जो आपके जैसे 93 के आसपास है, 93 से लेके तो वैसे कॉलेजेस डालो, ठीक है। और जो decreasing order of their cut off डालो, ऊपर हाई वाला कॉलेज रहना चाहिए, नीचे लो वाला, ऐसे करते करते डालो। 89 तक आपको कॉलेज जो है वो मिलने के मैक्सिमम चांस रहेंगे, 100% मिल जाएगा, ठीक है। बस सही से आप फॉर्म भरो, ठीक है। मैं तो बोलूँगा आपको फर्स्ट राउंड में मिल जाना चाहिए था। जी एस रायसोनी नागपुर कैसा है? जो मेन कैंपस है वो अच्छा है। 72.59 परसेंटाइल कैप टू में पुणे का अच्छा कॉलेज बताओ भाई। देखो उसके लिए आपको कौन सी ब्रांच है वो देखो एक बार स्पेसिफिक, ठीक है। टॉप ट्वेंटी कॉलेजेस तो मैंने आपको बता दिया, उसके अगर नीचे देखना है तो डी वाई पाटिल के काफ़ी सारे ब्रांच है, सिंहगढ़ के काफ़ी सारे ब्रांच है, जे एस पी एम है, फिर ए असीम्स है, वो सारे देख सकते हो आप, ठीक है। आप एक बार सिक्स हंड्रेड के रीजन में चले जाओ, कट ऑफ सिक्स थाउजेंड के रीजन में कट ऑफ लिस्ट में आपको सारे जो कॉलेजेस के कट ऑफ लिस्ट है वो देखने को मिल जाएगी। कट ऑफ भी अवेलेबल है ऑफिशियल वेब वेबसाइट पे, यहाँ पे भी आप देख सकते हो। यहाँ पे चेक कहा गया cut off seat matrix, cut off for CAP round one, यहाँ पे सब मिल जाएगा, बस चेक करने की देरी है और आपको सही कॉलेज मिलने के मैक्सिमम जो प्रोबेबिलिटी है वो बढ़ जाएगी। फिर हाय सर, आपसे कांटेक्ट कैसे करें, पर्सनल काउंसलिंग चाहिए, थोड़ी हेल्प। भाई you can contact me on Instagram, ठीक है, बट मैं ठीक है, तो अगर बहुत बड़ा प्रॉब्लम रहा तो मैं आपको बात कर लूँगा, कोई टेंशन नहीं है, ठीक है। मेरा iNSTAGRAM ID आप देख सकते हो यहाँ पे, ठीक है। अगर कोई प्रॉब्लम रहा तो एक तो आप बहुत बड़ा प्रॉब्लम रहा तो एक तो वॉइस रिकॉर्ड में भेज देना ताकि मेरे को पढ़ना ना पड़े और सही से सारी चीज़ें समझ में आ जाए, क्योंकि जब आप टाइप करते हो तो बहुत सारी मिस्टेक्स हो जाती है, तो मुझे नहीं समझ में आता है, तो फिर वापस तो ऐसा कर सकते हो, ठीक है। गवर्नमेंट कॉलेज नागपुर के हॉस्टल कैसे देखे लगा या नहीं वेबसाइट पर? भाई मैंने कैंपस टूर का जो वीडियो है गवर्नमेंट नागपुर का वो बनाया है, उसमें मैंने जो हॉस्टल है वो बाहर से दिखाया है, वो आप देख सकते हो। और अंदर से भी मतलब ठीक ही हो गए, गवर्नमेंट है तो मतलब उतने भी मतलब पॉश नहीं हो गए, बट ठीक ठाक हो गए, रह सकोगे इतना तो है। बाहर से देखना है तो मेरा जो कैंपस टूर वीडियो है वो देख सकते हो, उसमें पूरा कॉलेज मैंने घुमाया है, वो देख सकते हो। I got Marathwada में बताया भाई आपको। सर मुझे डीएससी के लिए राउंड वन में Vasant Dada Patil college of engineering Pune का लगा है और मुझे 78 में मुझे पुणे का कौन सा कॉलेज लेना चाहिए? देखो भाई आपने पूरी लिस्ट बनाई होगी जिसके आसपास 78 वाले परसेंटेज होगे, ठीक है। अब मैं आपको एक चीज़ सही से बताता हूँ कि 78 आप मुझे बताते हो तो मेरे सामने ऐसे पूरे कॉलेजेस नहीं आते कि ये 78 पे मिल जाएगा, ठीक है। मैं आपको ये बता सकता हूँ कि ये टॉप कॉलेजेस है, ठीक है। अगर आपको बेटरमेंट के लिए जाना है you can go for that, but कौन सा कॉलेज लग सकता है ये तो आपको कट ऑफ ही चेक करना पड़ेगा, तभी जाके पता चलेगा। और एक बात इस बार बहुत अच्छी हुई है कि जो डायरेक्ट सेकेंड ईयर वाले स्टूडेंट्स हैं उनके जो कट ऑफ लिस्ट है पहले अच्छे से जो कट ऑफ लिस्ट है वो नहीं आती थी, ब्रांच वाइज आती थी, और इस बार जो कट ऑफ लिस्ट है डायरेक्ट सेकेंड ईयर स्टूडेंट्स की वो बहुत ही बढ़िया आई है, जिसमें आपको एक कॉलेज का पूरा जो कट ऑफ है वो मिल जाएगा। तो यार डायरेक्ट जाओ यहाँ पे वेबसाइट पे, यहाँ पे आपको कट ऑफ की लिस्ट मिल जाएगी, cut off list for CAP round one. यहाँ पे जो जो आपने लिस्ट पे कॉलेजेस डाले थे, जो अच्छे कॉलेजेस है टॉप ट्वेंटी की लिस्ट तो मैंने दी है, उनका जो कट ऑफ है वो चेक करो और देखो कि आपका कॉलेज का जो कट ऑफ है वो कितना जा रहा है। अकॉर्डिंग टू that आपको अपना जो फॉर्म है वो फिल करना है। फॉर्म फिल करते समय जो नाम है वो ऐसे डालना जिनका कट ऑफ ऊपर से नीचे जा रहा हो, ताकि बढ़िया से बढ़िया कॉलेज लगने के आपके जो मैक्सिमम चांसेस है वो रहे। ओके, फिर है S P P U practical exam पंद्रह पासून आहेत, डी एस सी वाल्यांची कसं होणार? जो डी एस सी वालों के लिए अलग से सारी जो चीज़ है वो की जाती है, तो डी एस सी वाले ज़्यादा टेंशन मत लो। पिछले बार तो इससे भी लेट हुआ था, तो आपका पूरा अलग से लिया जाता है, ठीक है। आपके पूरे जो क्लासेस है वो अलग से लिए जाते हैं, तो जैसे आपका एडमिशन होगा वैसे आपको पूरा जो गाइड है वो किया जाएगा आपके कॉलेज से तरफ से, तो टेंशन मत लो। ट्वेंटी फाइव परसेंट आहे कोणता कॉलेज बताओ भाई, ये तो आपको ढूंढना पड़ेगा। अब ट्वेंटी फाइव पे आपको कहाँ चाहिए मुझे नहीं पता है, ठीक है। मैंने कट ऑफ का वीडियो डाला, अगर नागपुर का चाहिए तो वहाँ पे देखो कुछ कॉलेजेस है जिनका कट ऑफ ट्वेंटी फाइव भी जा रहा है। ओके, मुझे एटी फाइव परसेंट है, जी एस रायसोनी नागपुर में ई एन टी सी मिलेगा क्या कैप राउंड टू में? मिल सकता है भाई, क्योंकि ज़्यादा भी कट ऑफ नहीं है। मैंने कट ऑफ का वीडियो भी डाला, देख सकते हो वो। अगर आसपास ही रहेगा तो मिल जाएगा। एटी फोर पर बट एक्स्ट्रा ऑप्शन डालना ताकि कॉलेज मिल जाए। एटी फोर आहे मला आणि मी एस सी आहे, माझा नंबर नाही लागला जी एस रायसोनी वाई। देखो एक चीज़ है, रायसोनी में आपका कोई भी कैटेगरी हो, कोई कोई ये फ़ायदा नहीं मिलेगा, क्योंकि वो माइनॉरिटी कॉलेज है, वहाँ पे ओपन का ही कट ऑफ रहता है, ठीक है। फ़ायदे आपको कैटेगरी के फीस में मिल जाएंगे, बस पर इसमें नहीं मिलेंगे कट ऑफ में, तो वो ध्यान रखना। वाई सी सी में फ़ायदा मिल जाएगा।
बट जैसे मैंने आज कट ऑफ देखे तो 84 पे आपको वाईसीसी या फिर रायसोनी मिल जाएगा। अगर आप डेटा साइंस जितनी भी वहाँ पे कंप्यूटर से रिलेटेड ब्रांच है वो उसमें अप्लाई करते हो तो बिल्कुल मिल जाएगा, और सही से फॉर्म भरोगे तो पक्का मिल जाएगा, इसकी गारंटी मैं दे सकता हूँ अगर सही से फॉर्म भरते हो तो। Sir I got 88% OBC, which college is good for CS? भाई कौन से रीजन में ब्रो? फर्स्ट राउंड में कॉलेज बताया मैंने अभी। कैप टू चाहिए डेट एक्सटेंड का के लिए। देखो भाई मतलब कुछ कुछ प्रॉब्लम्स हो रहे थे, ठीक है, कोई ट्रैवलिंग में प्रॉब्लम था। तीन दिन में सपोज मुझे मुंबई का कॉलेज लगा और मैं नागपुर का स्टूडेंट हूँ, तो यार कभी कभी प्रॉब्लम्स आते हैं ट्रैवलिंग में, ठीक है। फर्स्ट राउंड में मेनली जो स्टूडेंट्स है वो अपने कॉलेज जो है वो कंफर्म कर लेते हैं, क्योंकि मैक्सिमम अच्छे अच्छे कॉलेजेस की जो अच्छी सीट्स है वो चली जाती है, तो बहुत ट्रैवलिंग वगैरह होती है, तो इसलिए जो डेट्स है वो एक्सटेंड किया है। तो जिनको प्रॉब्लम था ट्रैवलिंग वगैरह में तो वो ईजिली चले गए, अपना कॉलेज कंफर्म कर लिया और एडमिशन ले लिया, तो ऐसा है, इसलिए थोड़ी डेट्स है वो एक्सटेंड, और हर साल ऐसा होता है डेट्स एक्सटेंड होती रहती है। मेरा कॉलेज है भाई सिंहगढ़ इंस्टीट्यूट लोनावाला, ठीक है। Which is good for placement, Priyadarshini C S और G S Raisoni E N T C Nagpur. देखो ब्रांच, देखो सी एस ब्रांच बहुत बढ़िया रहेगी अगर आपको I T companies में ही जाना है, ठीक है। ई एन टी सी के ऐसी कोई जो कोर कंपनी है वो नहीं रहती है, ठीक है, उसमें थोड़ा सी एस का रहता है, उसमें थोड़ा इलेक्ट्रॉनिक्स का रहता है। तो अगर आपको सी एस की ही कंपनी चाहिए तो you can go for C S. E N T C देखो अगर प्लेसमेंट दोनों कॉलेज को कंपेयर करते हैं तो जी एस रायसोनी का प्लेसमेंट बढ़िया रहेगा as compare to Priyadarshini, but जो आप ब्रांच में कंपैरिजन कर रहे हो वो नहीं रहेगा। आपको डिग्री यहाँ पे ई एन टी सी मिलेगी, वहाँ पे आपको सी एस मिलेगी, ठीक है, तो वो रहेगा। प्लेसमेंट तो आप कोई भी कॉलेज में कोई भी ब्रांच लेके कितना भी कर सकते हो। अगर प्लेसमेंट ही देखना है तो आप रायसोनी में जा सकते हो। <clears throat> सर माझ्याकडून कॅपराऊंड वन भरताना एक चूक झाली, माझ्याकडून मला नको होते ते वरती गेले, आता मी त्यांची खालची कॉलेज माझ्या कैप राउंड। देखो आपका जो cap round two option form रहेगा उसमें जितने चेंजेस करना है वो चेंज कर सकते हो, प्रेफरेंस भी चेंज कर सकते हो, ठीक है, तो टेंशन मत लो। और भाई मैंने पहले ही बोला था, मुंह फाड़ फाड़ के बोला था, गलती मत करना, गलती मत करना, ठीक है। फिर सर मुझे professor Ram Meghe college of engineering management मिला है, प्लीज़ कॉलेज कैसा है? अच्छा कॉलेज है भाई, अगर मिला है तो अच्छी बात है। बी फार्म एटी परसेंट पुणे में, पुणे एंड नागपुर में कॉलेज। बी फार्म के लिए कॉलेज कहाँ गई हमारी लिस्ट, ये है फार्मेसी लिस्ट। यार मैंने पहले ही टेलीग्राम के ग्रुप पे मेरे को वीडियो बनाना चाहिए था इसका, I think बनाया भी है शायद मैंने, ठीक है देख लो। यहाँ पे पूरी लिस्ट है, यहाँ पे मैंने सारे कॉलेजेस ओपन कॉलेज ओपन कैटेगरी के इससे सॉर्ट आउट किए हैं। I think ये लिस्ट नहीं है, दूसरी लिस्ट है, कहाँ गई हमारी लिस्ट, ये रही, ठीक है। तो यहाँ पे सारे कॉलेजेस के नाम है अकॉर्डिंगली, जैसे यहाँ पे मुंबई के, मुंबई में 80 से लेके तो 70 तक सारे जो कॉलेजेस की लिस्ट है वो बनाई गई है, ठीक है, आप देख सकते हो। आ, फिर नेक्स्ट है यहाँ पे पुणे की भी है, सभी है यहाँ पे, ठीक है, ऑलमोस्ट सभी है, तो आप देख सकते हो यहाँ पे, ओके। ये मैंने टेलीग्राम के ग्रुप पे भी डाली थी, अगर आपको जाके देखना है तो चेक कर सकते हो, इसमें सब पता चल जाएगा कि 80 पे कौन सा लगेगा, 60 पे कौन सा लगेगा, सब पता चल जाएगा, ओके।
फिर है सर पुणे की कॉलेज के सिटी ऑफ बैंक जैसा आज का करा दिया आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ब्रांच का। सर पुणे की कॉलेज की सिटी ऑफ नहीं समझा भाई। Sir P R Pote college of engineering C S मिला है राउंड वन में, कैसा है? अच्छा कॉलेज है। अगर उसके अलावा और कोई ऑप्शंस नहीं है तो फिर वही लेना पड़ेगा, अगर है तो you can go for betterment. Sir CAP round one में S C eighty seven point seven five seven C अगर की कोई भी ब्रांच नहीं लगी कैप राउंड वन में तो कैप राउंड वन में मिलेगा क्या मुझे? देखो भाई, बहुत सारे लोग बहुत मिस्टेक करते हैं कैप राउंड फॉर्म भरने में। सपोज़ अगर आपको बस एक ही कॉलेज चाहिए तो उसके एक दो ही ऑप्शन डालते हैं, तो अगर आपने ऐसा किया होगा तो इसलिए नहीं लगा होगा। या फिर आपको जितने परसेंटाइल है, ठीक है, एटी पॉइंट फाइव सेवन, आपने ऐसा कॉलेज जो भी आपने कॉलेज डाला उसका जो कट ऑफ है वो आपने सही से देखा नहीं होगा। आपको हमेशा प्रोबेबिलिटी लेके जाना है कि दो तीन परसेंटाइल बढ़ भी सकता है, ठीक है। तो सेकेंड राउंड में ये याद रखना कि ऐसे कॉलेजेस ज़रूर डालना जिनका जो कट ऑफ है वो आपके परसेंटाइल के आसपास हो, और आखिरी में कुछ कॉलेजेस ऐसे भी डालना जिनका कट ऑफ आपके थोड़ा कम भी हो, जिससे ये तो हंड्रेड परसेंट श्योर होगा कि सेकेंड राउंड में आपको जो कॉलेज है वो लगेगा। और ऊपर ऐसे कॉलेजेस डालना जिनका कट ऑफ है eighty three, eighty four, eighty two, eighty one, मतलब हायर कट ऑफ का भी लग में भी लग जाए, ऐसे लग हो सकता है अगर सीट्स रही तो। अगर नहीं लगता है वो तो फिर लोअर में तो आपने डाले और हंड्रेड परसेंट वो लग जाएंगे, ठीक है। मुझे एटी सिक्स पॉइंट ट्वेल्व है लेकिन फर्स्ट राउंड में नहीं मिला, अब कैसे फॉर्म भरे डीएससी? भाई जैसे इनको मैंने बताया कि आपको ऐसे कॉलेजेस भी डालना है जिनका कट ऑफ आपके ऊपर है और ऐसे कॉलेजेस भी डालना है जिनका कट ऑफ आपके आसपास है, और श्योरिटी के लिए कि कॉलेज मिल जाए ऐसे कॉलेजेस भी आपको डालना है कि जिनका कट ऑफ आपके एक दो परसेंटेज थोड़ा कम भी हो, ताकि आपको हंड्रेड परसेंट जो कॉलेज है वो लग जाए, ओके। और इसलिए डीएससी वाले को तो सबसे बेकार काम है कि सेकेंड राउंड में जाना, फर्स्ट राउंड में ही कॉलेज लग जाना चाहिए, क्योंकि सेकेंड राउंड में फिर जो सीट्स है वो पहले ही कम रहती है, उसमें भी कम हो जाती है। तो इसलिए फर्स्ट राउंड का जो फॉर्म है वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है और सबसे अच्छा वही भरना पड़ता है, उसमें ही लोग मिस्टेक करते हैं। मैंने बोला भी था मिस्टेक मत करना, तब भी कर दिए। तो अब यही है कि आपको ऐसे भी कॉलेजेस डालना है जिनका कट ऑफ आपके नीचे रहे थोड़ा, ताकि आपको लग भी जाए, और उनको आप नीचे रख सकते हो। प्रेफरेंस का यही मीनिंग होता है कि अगर आप ऊपर 98 वाला भी रख रहे हो और आपको 85 है और आपने ऐसे 50 का ऑप्शन डाले जिसमें 95 से लेके तो 83 तक जा रहे हैं, तो जो आपको कॉलेज बढ़िया रहेगा, मतलब आपके पास परसेंटाइल के आसपास रहेगा, वो अपने आप लग जाएगा, ठीक है। वो चेक करेगा 97 है, इसको 85 है, नहीं है, ऐसे करते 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 जो लगेगा वो लग जाएगा, ठीक है। उसने ऑप्शंस आपको डालना है, बहुत सारे लोग कम ऑप्शंस डालते हैं जिसकी वजह से कॉलेज ही नहीं लगता है। I get 97.22 और पी आई सी टी में ई एन टी सी मिला है, सी एस ले कौन से कॉलेज मिलेगा? भाई E N T C P I C T का बहुत बढ़िया है, ठीक है। और अगर आप सी एस के लिए इससे नीचे वाला कॉलेज लेते हो तो मैं तो नहीं बोलूँगा कि लो, ई एन टी सी के लिए ये भी बहुत बढ़िया प्लेसमेंट तो बहुत ही बढ़िया है, ठीक है। अगर सी एस लेना है तो फिर पी सी सी ओ ई या फिर उसके नीचे का कॉलेज देखना पड़ेगा।
भाई अगले साल एमसीए की एंट्रेंस देने वाला हूँ, टॉप कॉलेजेस बताओ। एमसीए का बना देंगे भाई वीडियो तब तक तब तक हम पूरी टीम क्रिएट कर लेंगे काउंसलिंग करने के लिए, टेंशन मत लो आप। पुणे के कॉलेजेस के कट ऑफ्स क्या रहेंगे कैटेगरी वाइज, उस पर वीडियो बनाओ प्लीज़। अब मैं देखता हूँ आज रात को बनाऊँगा, नहीं तो आज तो मेरे को असाइनमेंट्स लिखना है, ट्राई करूँगा कि कल बना दूँ, ठीक है। ओबीसी सर्टिफिकेट कैसे मिलता है? ओबीसी सर्टिफिकेट नहीं रहता भाई, कास्ट सर्टिफिकेट वगैरह रहता है, वो जिला में जाओ मिल जाएगा, अप्लाई करना पड़ता है। सिक्सटी फाइव में लगेगा क्या सी एस नागपुर में लग जाएगा, बस कॉलेज देखो बराबर, ठीक है। बट देखो अगर आपको रायसोनी वाई भी चाहिए ना तो इलेक्ट्रिकल वो ब्रांच में लग जाएगा, इतना कम कट ऑफ है, बट फीस ज़्यादा है। भाई मुझे प्रोफेसर राममेघे कॉलेज ऑफ Engineering में मैनेजमेंट अमरावती मिला, कॉलेज कैसा है? अच्छा है भाई, कि बताया तो था अभी। Average cost of PG and mess in Pune depend करता है कौन सा कॉलेज आप ले रहे हो, सभी कॉलेज का अलग अलग रहता है, कोई मेन सिटी में रहता है, कोई सिटी के आसपास रहता है, कोई सिटी के बाहर रहता है, according to that fees structure रहता है। ऑटोनॉमस कॉलेज अच्छा रहेगा क्या रायसोनी? जो मेन वाला है Raisoni G S Raisoni college of engineering four one one six code, वो अच्छा रहेगा, बढ़िया है वो। फोर्टी सिक्स परसेंट पर कैप राउंड टू में नागपुर में कॉलेज मिलेगा क्या? मिल जाएगा भाई। आज मैंने कट ऑफ का वीडियो बनाया ना नागपुर का, वो देखो उसमें इतने ऐसे भी कॉलेजेस है जिनका कट ऑफ इससे भी नीचे है। दोनों लिंग्विस्टिक माइनॉरिटी भी है, है और मुझे एटी थ्री है एम सी ए के, जब कि, कि रामदेव बाबा कॉलेज में तीन परसेंट वालों को भी नंबर लगा। आपने सी ई टी में सी ई टी का एडिट करना चाहता हूँ ग्रीवेंस में, बट वो ऑफ हो चुका है, तो अब क्या करूँ? कैटेगरी ओ बी सी। भाई देखो आपको अभी कुछ नहीं हो पाएगा तो फिर सेकंड राउंड में देखना, तब हो पाएगा। दोनों लिंग्विस्टिक भी थी है और मुझे एम सी ए में जब तक रामदेव बाबा कॉलेज में तीन परसेंट वालों को भी नंबर लगा। मेरे को भाई थोड़ा आपकी कमेंट भी समझ में नहीं आई, ठीक है। मेरे को इंस्टाग्राम पे वॉइस रिकॉर्डिंग में भेज देना, मैं देखता हूँ, ठीक है क्या है तो। भाई सिक्सटी फोर में एन टी बी कैटेगरी, लेकिन अच्छा बी फार्म कॉलेज नहीं मिला मुझे, कैप राउंड टू में मिलेगा क्या प्लीज़ बताओ। देखो ये सिक्सटी फोर पे तो मिल जाना चाहिए था, क्योंकि सिक्सटी फोर पे जैसे मैंने देखा था ऑप्शंस तो है आपके पास, ठीक है, कॉलेजेस में आपने अगर पूरे ऑप्शंस डाले होते तो आपको कोई ना कोई तो कॉलेज पक्का मिल जाता है, इसकी गारंटी मैं देता हूँ, ठीक है। देखो ये लिस्ट में कुछ कॉलेजेस ऐसे भी है देखो भाई जिनका ओपन का एटी है, एटी के आसपास जा रहा है तो मीन्स एन टी का तो और कम जाएगा। कुछ कॉलेजेस ऐसा भी है जिनका सेवेंटी के आसपास कट ऑफ है, ठीक है। तो मैं आपको तो मे भी मिल ही जाएगा। तो ये क्या करता हूँ मैं, ये जो लिस्ट है वो वापस टेलीग्राम के ग्रुप में डाल देता हूँ, बहुत नीचे चली गई होगी तो आप और एक बार चेक कर लो, आपको पता चल जाएगा जो भी फार्मेसी वाले स्टूडेंट्स है, ठीक है। आप जाके देख लो, सही से देखना बस, कॉलेज तो पक्का मिल जाएगा, इतनी मैं गारंटी दे सकता हूँ अगर आप सही से फॉर्म भरते हो तो इतने परसेंटेज पे, वो भी एंटी कैटेगरी को तो मिल ही जाना चाहिए क्योंकि सीट्स रिजर्व रहती है और नंबर ऑफ जो एप्लीकेंट रहता है वो भी कम होता है, ठीक है। तो मैं आपको दे रहा हूँ भाई, ये यहाँ पे मैं डाल रहा हूँ, ठीक है, आप एक बार और अच्छे से चेक कर लो। Pharmacy और ये लिंक भी मैं आपको दे रहा हूँ, अगर आपको लिंक से एक्सेस नहीं हो रहा है तो टेलीग्राम पे जाके Knowledge Seekers सर्च कर लेना, पब्लिक ग्रुप है, कोई भी ज्वाइन कर सकता है, ठीक है। आपके लिए ग्रुप है, बस जाके चेक कर लो, डाल दिया। और फ्री एक्सेस है, कोई पैसा वैसा नहीं है, तो आराम से चेक करो। शेयर करना है शेयर करो, जो करना है करो, बस खुद का वापर करो बस। एस पी बी प्रॅक्टिकल एक्झाम पंधरापासून आहे। डी एस सीवाल्यांचं सांगितलं होतं मी तुम्हाला, आता सध्या तर काही नाही, जेव्हा ॲडमिशन होईल तेव्हा तेव्हा तुम्हाला सांगितलं जाईल सर्व काही। फिर है भैया मुझे 85 परसेंटाइल है, जी एस रायसोनी में ई एन टी सी मिलेगा। हाँ भाई देख लो एक बार कट ऑफ अच्छे से, पता चल जाएगा। मैंने आज कट ऑफ पे इतना वीडियो बनाया भाई नागपुर वालों के लिए, यार कमाल करते हो। कंप्यूटर टेक्नोलॉजी सी एस सही है भाई। Which is good, P S C modern और असीम्स मॉडर्न कॉलेज अच्छा है भाई, दोनों मतलब अच्छे खासे कॉलेज है, टॉप में आते हैं, ठीक है, देख सकते हो आप। जो असीम्स वाला है ये वाला ऑल इंडिया श्री शिवाजी पुणे वाला, ठीक है, वो ऊपर है, और जो मॉडर्न कॉलेज है ये इतना है, ठीक है। ये अकॉर्डिंग टू मैंने सी एस के कट ऑफ डाले हैं, तो असीम्स का कट ऑफ ज़्यादा है जो पुणे वाला है, ठीक है, और फिर प्रोग्रेसिव का है, तो ऐसा है। आप देख सकते हो प्लेसमेंट में भी बहुत बड़ा डिफरेंस तो नहीं मिलेगा, ठीक ठाक ही रहता है प्लेसमेंट्स। भैया 22 NAGPUR Colleges सेकंड मिल सकता है भाई, बस फॉर्म सही से भरना। आज मैंने कट ऑफ का वीडियो बनाया, जाके देखो, उसमें है कॉलेजेस जिनका 22 भी है। मैं तो बोलता हूँ कि आपको ऑटोनॉमस कॉलेज भी मिल सकता है अगर आपको 22 है, बस अगर फॉर्म सही से भरते हो तो। 97 E W S best college for C S, भाई काफ़ी सारे कौन से रीजन में वो चेक कर लो, पता चल जाएगा। हर रीजन के टॉप 10 देख लो, पता चल जाएगा कौन सा मिल सकता है। I get 97.1 of which college बताया था, ठीक है भाई। देखो सेम सेम कमेंट्स मत ही करो, मैं एक एक कमेंट पढ़ रहा हूँ तो सभी कमेंट्स मिल जाएंगे, ठीक है। कट ऑफ पीडीएफ सेंड करा, कट ऑफ पीडीएफ भी डाल देता हूँ मैं यहाँ पे, ठीक है। कहाँ पे गया, और मेरे को कुछ कट ऑफ की पीडीएफ पेड वाले भी भेजना है, पता नहीं याद ही नहीं रहा आज मुझे कहाँ पे गया। कट ऑफ्स का भी मैंने डाउनलोड करके रखा था, वो भी भेज देता हूँ यहाँ पे ताकि आपको सब मिल जाए। कहाँ गया CAP round 1 cut offs engineering, ये भी है भाई, देख लो जाके, ठीक है। और कुछ चाहिए होगा तो बता देना, वो भी डाल देंगे। कॉस्ट ऑफ, अरे भाई बताया ना मैंने, which is the best placement Priyadarshan G S Raisoni बताया, मतलब बहुत सारे पीछे कमेंट्स है इसलिए सेम सेम कमेंट्स आ रहे हैं ऐसा लग रहा है मुझे, ठीक है। सर सीट MATRIX कब आएगी? कल आ जाएगी भाई। कैप राउंड डीएससी में ऑप्शन रॉन्ग डाला दिया, सेकंड राउंड में मिलेगा क्या? आप चेंज कर सकते हो भाई ऑप्शन फॉर्म पूरा, ठीक है, तो कोई टेंशन नहीं है। पुणे में C S I T O B eighty six point, भाई काफ़ी सारे ऑप्शन है, मैंने आपको लिस्ट भी दी है टॉप कॉलेजेस की, वो चेक करो और कॉलेज के कट ऑफ चेक करो, आपको मिल जाएगा कॉलेज अच्छा।
कम से कम कितना कॉलेज फिल करे? देखो डिपेंड करता है कि आपके परसेंटाइल पे, ठीक है। अगर आपके परसेंटाइल एटी के आसपास है तो फिर अकॉर्डिंगली आप फिर बीस पच्चीस ऑप्शन डाल सकते हो। अगर आपको मतलब ऊपर से नीचे तक डालना है, ठीक है, तो वैसा कर सकते हो। अगर आपको मतलब स्पेसिफाइड एक ही कॉलेज चाहिए तो फिर उसके अलग अलग ब्रांचेस डाल सकते हो, ऐसा भी है। देखो आपको क्या चाहिए उसके अकॉर्डिंग डालो। I got seat in C S C A I M L T F W S seat in G S Raisoni. T F W S है तो बढ़िया है भाई, कम पर पैसे में हो जाएगा वो भी रायसोनी में, तो बढ़िया बात है। एटी टू में ओपन को वाई सी सी में कंप्यूटर ब्रांच मिलेगी क्या? मिल सक वाई सी सी में देख लो भाई, क्योंकि वाई सी सी का कट ऑफ तो ज़्यादा है। सी एस सी में तो नहीं मिलेगा, दो नई ब्रांचेस है उनमें में भी मिल जाए। और डिपेंड भी करेगा कितनी सीट्स खाली है। अभी जब वैकेंसी सीट आएगी तो तब मैं बताऊंगा कि कौन से कॉलेज में कितनी सीट्स हैं। सर Engineering करते वक्त स्कॉलरशिप कैसे क्या रहता है? देखो अभी आप जब एडमिशन करोगे तो आपको स्कॉलरशिप का फॉर्म भरना पड़ेगा। तो सपोज़ आपकी सभी स्टूडेंट्स की जो फ़ीस है वो ओपन की फ़ीस होती है, बट अगर आप ओबीसी से अप्लाई करते हो, ओबीसी से एडमिशन होता है, तो फिर ओबीसी कैटेगरी को ये मिलता है स्कॉलरशिप। स्कॉलरशिप की वजह से आपको आधी आधी के आसपास फ़ी पे करना पड़ता है और जो गवर्नमेंट है वो आपकी आधी फ़ीस पे करना पड़ता है, ठीक है। तो जैसे कॉलेज के वेबसाइट पे फ़ीस स्ट्रक्चर रहता है वैसे ही उतनी फ़ीस आपको पे करना पड़ता है, जो रिमेनिंग फ़ी होती है वो आपका गवर्नमेंट पे करता है। उसके लिए बस आपको अपना जो स्कॉलरशिप फॉर्म है वो पे भरना पड़ता है। उसका अपडेट आने का है, जब आएगा तो बता दूंगा, ठीक है। प्रियदर्शनी उमरेड अच्छा है या हिंगना? हिंगना वाला भाई कमाल करते हो, उमरेड वाला कहाँ भाई, हिंगना वाला बेस्ट है। वीडियो भी बनाया है भाई, देख लो, बढ़िया कैंपस है। एमबीए का भी बताओगे क्या? देखो एमबीए का मुझे नहीं लगता कि नागपुर में ऐसे बहुत ही out of the box colleges है जहाँ से एमबीए करना चाहिए, इसलिए मैंने वीडियो नहीं बनाया उन कॉलेजेस के ऊपर, क्योंकि यार दो तीन चार साढ़े चार पाँच लाख का पैकेज कर पैकेज ही मिल रहा है एमबीए में, तो क्या ही फ़ायदा, उससे अच्छा Engineering कर लो, ऐसा है भाई, ठीक है। तो इसलिए मैंने नहीं बनाया, देखेंगे जब पुणे वगैरह में जाऊंगा तो उधर बनाएंगे, फिर कैंपस टूर भी बना देंगे। और कुछ P R Pote college of engineering Amravati versus Priyadarshini college of engineering Nagpur कौन था? देखो आपको उसका मैं ये नहीं बोलूँगा कि उस पर आपको डिपेंड रहेगा कि कैंडिडेट कहाँ से। अगर नागपुर से का है तो मैं बोलूँगा कि नागपुर में ही रहे भाई, क्योंकि उधर भी जाके ऐसा कुछ तो खास मिलेगा नहीं, और उधर का जो स्टूडेंट होगा उसको मैं ये नहीं बोलूँगा कि नागपुर है, ऐसा कुछ खास नहीं, ठीक है। तो जो कैंडिडेट है जहाँ का वहाँ पे वो जो कॉलेज है वो ले सकता है, ठीक है। ज़्यादा दग दग मत करो खुद की ज़िंदगी को। अगर होम डिस्ट्रिक्ट में कॉलेज रहता है तो आपके पास और भी काफ़ी सारे जो ऑप्शन है वो खुले रहते हैं। अगर बहुत ही बढ़िया कॉलेज मिल रहा है बाहर तो फिर जा सकते हो बाहर, नहीं तो नॉर्मल कॉलेज वहाँ पे भी है और यहाँ पे भी है, तो फिर तो होम डिस्ट्रिक्ट में रहना ही सही है। शिवाजी कॉलेज ऑफ Engineering मिला अकोला का कैसा है? अकोला का नहीं पता भाई, जो मैंने इधर के वो देखा है, जो all India Shri Shivaji society वाला असीम्स वो सही है। अकोला का देखना पड़ेगा भाई। भाई सेवेंटी नाइन पर एम डी क्या है, ट्वेंटी नाइन पे क्या सी एस के कोई ब्रांच में एडमिशन मिल जाए नवी भाई? अब इतने कट ऑफ के लिए भाई पूरे जो आ, मतलब B grade B plus grade वो कॉलेज देखना पड़ेगा भाई, उसमें तो मिलेगा, नहीं तो नहीं मिलेगा।
ततावड़ी सी एच मैकेनिकल अच्छा है। वाई सी सी कंप्यूटर टेक्नोलॉजी में ले लूँ क्या और वहाँ हाईएस्ट प्लेसमेंट क्या है? देखो वहाँ पे उन्होंने प्लेसमेंट पता नहीं क्यों ऐसे बताया नहीं कि ऐसे बस सोलह लाख बताया, ये नहीं बताया कि कौन सी कंपनी ने दिया, हमने डिटेल में देखा था बट वहाँ पे कोई अपडेट्स नहीं है। बट एवरेज पैकेज वगैरह रहता है टेन लाख के ऊपर वाली भी कंपनी आती है, ठीक है, तो टेंशन नहीं है उतना। पुणे में C S I T at, देखो भाई कॉलेज तो आपको ढूंढना पड़ेगा, ठीक है, मैं आपके प्रॉब्लम सॉल्व कर सकता हूँ, कॉलेजेस की लिस्ट दे सकता हूँ, बट कॉलेजेस आपको अपनी लिस्ट के लिए वो तो आपको खुद ही देखना पड़ेगा, क्योंकि कट ऑफ जब तक नहीं देखोगे तब तक आपको पता नहीं चलेगा। मैं कल पुणे के कॉलेजेस के भी कट ऑफ का वीडियो बना दूंगा, जैसे आज नागपुर का बना है, जिससे आपको और थोड़ी जो हेल्प है वो हो जाएगी, ठीक है। और कुछ फिर है मुझे फर्स्ट राउंड में, ठीक है, बस कॉलेज ऑफ Engineering में आईटी बेटरमेंट के लिए कौन सा कॉलेज डालूँ? भाई देखो मैंने वही बोला कि कट ऑफ चेक करो तभी पता चलेगा यार। मैं बोलूँगा कि आप बेटरमेंट के लिए ये बीस कॉलेज डालो, बट मेरे को पता है ना ये बीस कॉलेज में सी एस आई टी लगने के ऑलमोस्ट जीरो चांसेस है, तो इसके नीचे के देखना पड़ेगा ना आपको। जब तक आप कट ऑफ नहीं देखो तब तक आपको कॉलेज नहीं मिलेगा, इतना तो पक्का बता रहा हूँ, ठीक है। ऐसे तो नहीं मैं पर्सनल काउंसलिंग करता तो भाई पूरी लिस्ट आपको कॉलेजेस की दे देता कि भाई तेरे को ये ये कॉलेज लग सकता है, इस इसमें ही अप्लाई कर, ठीक है। अब वो तो नहीं कर रहे ना, अगर वो करते तो भाई उसमें टाइम जाता ही है, बट एक स्टूडेंट को स्पेसिफाइड हेल्प हो जाती है, बट पर्सनल काउंसलिंग में बहुत टाइम जाता है, ठीक है। आपके पैसे भी जाएंगे, उससे अच्छा मैं आपको जो टिप्स दे रहा हूँ उनका यूज़ करो, सही कॉलेज आपको मिल जाएगा। एस टी को ओपन वैकेंट मिल सकता है क्या? एस टी को ओपन अगर वैकेंट रही तो मे भी मिल जाए। सी एस और आई टी की जगह ए आई ए एल वाले ट्रेड ट्रेड्स कैसे रहेंगे? Trades C S I T की जगह देखो मेन अगर आप कोई भी C S I T branch ले रहे हो तो सबसे पहला जो प्रेफरेंस है वो सी एस या फिर आई टी को जाना चाहिए, बाद में ए I am L को दो, ठीक है, जितना मुझे लगता है, बाकी आपकी इच्छा। प्रियदर्शिनी उमरेड अच्छा है बताया भाई, एक ही एक कमेंट मत करो भाई, मैं पढ़ रहा हूँ सभी कमेंट्स तो बार बार एक ही आती है, फिर ऐसी मत समझो कि अवॉइड हो जाएगा। फर्स्ट राउंड में ऑर्फन की सीट खाली है एक कॉलेज में, तो सेकंड राउंड देखो अगर वहाँ पे सीट्स खाली रहती है तो फिर मिल जाएगी, ऐसा नहीं होगा कि वैकेंट रहेगी, एक तो राउंड में मिल जाएगी, नहीं तो स्पॉट राउंड में मिल जाएगी। फिनोलिक्स कॉलेज ऑफ Engineering भाई पहली बार माँ नाम सुना है मैंने, ठीक है, इसका पाइप का ही नाम सुना है, तो sorry I can tell you about this college. G S Raisoni Wagholi कैसा है? ठीक ठाक है, मतलब ऑटोनोमस है, बट ऐसा बहुत अच्छा नहीं। देखो मतलब मेरे टॉप ट्वेंटी की लिस्ट में भी वो कॉलेज नहीं है, ठीक है, तो समझ सकते हो। सबसे बेस्ट रायसोनी का नागपुर का है, फोर वन वन सिक्स वाला कोड वाला, ठीक है। रायसोनी नागपुर में सी एस ई के लिए, बट मैं नहीं, मैं मुझे एटी सिक्स हैं। रायसोनी नागपुर में सी एस ई के लिए क्या लिखते हो भाई?
Bro I got seventy six which college can I get in Nagpur? भाई आज मैंने पूरा लिस्ट बनाया है भाई, वो कट ऑफ का देखो ना, उसमें समझ जाएगा। सेवेंटी सिक्स पे मिल जाएंगे भाई, ऑलमोस्ट बहुत सारे कॉलेजेस है। पर देखो जो न्यू ब्रांचेस है उसमें ऑलमोस्ट सभी कॉलेजेस में भी मिल जाए <laughs> ऐसा भी हो सकता है। बस रा-, रामदेव बाबा वाई सी सी में भी छोड़ के बाकी तो नई नई ब्रांचेस के ऑलमोस्ट सभी के कट ऑफ थोड़े नीचे नीचे ही है। कट ऑफ पता चल पल चल जाएगा, मिल जाएगा कॉलेज, इतना तो पक्का है अगर ऑप्शन ज़्यादा डालते हो तो, ठीक है। अब मैं कमेंट्स नीचे जा रहा हूँ क्योंकि बहुत सारे कमेंट्स एक जैसे देखने को मिल रहे हैं। एटलीस्ट कितने कॉलेजेस डालना चाहिए, देखो डिपेंड्स ऑन your priorities. अगर आप के परसेंट एटी फाइव है और आप स्टार्टिंग ही कॉलेजेस के ऐसे कर रहे हो जिनका परसेंटाइल एटी सेवन है तो फिर दस कॉलेजेस भी डाल दिए तो कॉलेज लग जाएगा, ठीक है। अगर आपको परसेंटाइल एटी फाइव है बट पहला का ऑप्शन आप नाइन्टी टू वाला डाल रहे हो और फिर उसके नीचे नीचे डाल रहे हो तो फिर आपको बहुत सारे डालना पड़ेगा, ऐसा है, ठीक है। राम मेघी कॉलेज अमरावती का कॉलेज कैसा है? अच्छा है भाई। CapRounds टू में option form, form T F W S cancel करो भाई, कैंसिल क्यों करना है, ऑप्शन ही मत डालो ना, इतना तो कॉमन सेंस यूज़ करो। टी एफ डब्ल्यू एस किया मतलब आपको बस टी एफ डब्ल्यू एस के ऑप्शन नहीं आते, नॉर्मल ऑप्शन भी आते हैं भाई, इतना दिमाग लगाओ थोड़ा। एटी एट पॉइंट थ्री सिक्स मला एम एस सी सी मिलेगा क्या मैकेनिकल Engineering ब्रांच? हाँ, अगर कट ऑफ उसके आसपास रहा तो मिल सकता है। Y C C computer science and design लगता है कि लागला कैसा है भाई? कंप्यूटर डिज़ाइन ये क्या है ये पता नहीं मेरे को, ठीक है, क्योंकि वहाँ पे आप देखोगे कंप्यूटर साइंस है, कंप्यूटर साइंस एंड Engineering है, कंप्यूटर टेक्नोलॉजी है, कंप्यूटर डिज़ाइनिंग है, फिर इंडस्ट्रियल आईओटी है, फिर एआई है, डीएस है। अब ये क्या है भाई पता नहीं। ऑलमोस्ट सभी सीएस का ऑलमोस्ट जो सब सिलेबस है वो सेम रहेगा ऐसा लग रहा है, और ऑटोनॉमस कॉलेजेस होने की वजह से सिलेबस भी वहाँ पे है नहीं, पता नहीं भाई, ये तो मेरे को लोचा लग रहा है। एक ही बात ऐसा लग रहा है कि डिमांड है इसलिए नई नई ब्रांचेस ला रहे हैं, बस यही चीज़ है भाई। ऑलमोस्ट आपको वही कुछ सीखने को मिलेगा। पहले सेमेस्टर में ये जावा रहेगा तो उधर पाइथन रहेगा, उधर ये रहेगा तो उधर वो रहेगा, ऐसा ही है भाई। आप ही सोचो यार, मतलब एक साल में इतनी ब्रांचेस बढ़ गई, मजाक है क्या? और उनका कट ऑफ भी ऊपर है, क्यों? क्योंकि स्टूडेंट को लगता है कि सी एस आई टी ये है, ऐसा थोड़ी होता है भाई। संतुलन मेंटेन करने के लिए सभी चीज़ एक सही मात्रा में रहना चाहिए। कभी-कभी ओवर हो गया तो ठीक है, बट कभी-कभी ही होता है, आने वाले दो तीन साल में देखना चेंज हो जाएगा, ठीक है। आर सी पटेल शेरपुर, अच्छा हाँ भाई। पुणे में सी एस आई टी एट, भाई बताया मैंने क्या करना है आपको, बस आप ऐसा क्वेश्चन मत पूछो कि इतने परसेंट है कौन सा कॉलेज लगेगा। दूसरा उसके अलावा ये कुछ भी पूछो कि कैसे ऑप्शन डालना है, क्या करना है, बेटरमेंट के लिए कैसे जा सकते हैं, अच्छा कॉलेज कैसे मिल सकता है अगर कम परसेंटेज है तब भी, वो पूछो भाई। जो मेन है वो नहीं पूछते, ये ऐसा क्वेश्चन पूछते हो जिनका आंसर ही नहीं मिलेगा, कुछ फ़ायदा है क्या उसका आंसर देखे।
सर ट्वेंटी टू पर नागपुर आईटी ब्रांच मिल सकती, क्या पता वो मिलेंगे भाई बी प्लस ग्रेड, उसके थर्ड टायर, उसके भी नीचे वो ज़मीन लेवल के कॉलेज में मिल जाएगा। लेना है तो लो भाई, कमाल करते हो। बाईस पे भी आईटी लोगे, अरे भाई इससे अच्छा दूसरी ब्रांच लो, अच्छा कॉलेज लो। अगर आपको बाईस ही मिले है तो आप समझ लो कि आप किस कैटेगरी में आ रहे हो। पी डब्ल्यू डी को सेवेंटी सेवन परसेंटाइल पर C S I T P I C T मिल सकता है क्या? हम्म, वो लक पे है भाई, अगर किसी ने अप्लाई किया तो उसको सीट मिल जाएगी, अगर किसी ने नहीं मिला तो बाई चांस मिल जाएगी, ऐसा है। बट इतना कम तो नहीं जाएगा कट ऑफ। रायसोनी में ए आई आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस मिलना अच्छा है क्या? ठीक है, अब ले सकते हो। एस टी ओपन सीट मिल सकती है क्या? कंडीशन क्या है डी एस सी को? भाई अगर सीट्स रही तो मिलेगा। सिंहगढ़ वड़गांव बीके का प्लेसमेंट अच्छा है भाई, प्लेसमेंट प्लेसमेंट का टेंशन मत लो, बस पढ़ाई करो, प्लेसमेंट मिल जाएगा इतना तो। अगर आपको सब आता है तो प्लेसमेंट हंड्रेड परसेंट मिल जाएगा, ऐसा मैं बोलूँगा। वैकेंट सीट्स होगा क्या एससी में? अब वो भाई जब वैकेंसी आएगी, वैकेंसी लिस्ट तब पता चलेगा कितनी सीट्स है करके, ठीक है। और गाइस जिन्होंने लाइक नहीं किया होगा ज़रूर से लाइक कर देना भाई, इतने क्वेश्चन पूछते हुए एक लाइक वगैरह भी क्या कर दिया करो। शिवाजी कॉलेज भाई बताया मैंने। इंडस्ट्रियल आईओटी ब्रांच कैसी है? आई डोंट हैव एकदम स्पेसिफाइड आइडिया। इंडस्ट्रियल आईओटी क्या होता है पता नहीं भाई। आ, ऐसी ब्रांच में एडमिशन ही मत लो जिन जिसके बारे में पता ही नहीं है, ठीक है। पहले तो पता करो फिर ऑप्शन डालो, नहीं तो लग जाएगा तो फिर रहोगे बैठे हुए वैसे ही, ठीक है। पहले देख लो कि क्या है उसमें। मैं तो नहीं प्रेफर करूँगा कि ऐसा जिसके बारे में मुझे कुछ पता ही नहीं है वो मैं ले लूँ। पुणे के कॉलेजेस में सेकंड कैप का कट ऑफ कैसे चेक करें, एक डेमो दिखा दो। हम्म, ऐसा पूछो भाई, ऐसे बता देते हम, टेंशन क्या है, ठीक है। कुछ नहीं करना भाई आपको, कट ऑफ लिस्ट टेलीग्राम के ग्रुप पे है, ठीक है। अब पुणे के जो कॉलेजेस है वो स्टार्ट होते हैं सिक्स हंड्रेड से, सिक्स थाउजेंड से, ठीक है। सिक्स थाउजेंड क्या है? यह है इंस्टीट्यूट कोड, क्या है? इंस्टीट्यूट कोड, ठीक है। अब सिक्स थाउजेंड के आसपास जाना, या फिर आप ये भी कर सकते हो, कौन सा कॉलेज आपको देखना है, सपोज आपको देखना है कॉलेज ऑफ Engineering C O P, C O P का कोड क्या है सिक्स थाउजेंड सिक्स, ठीक है। तो आप यहाँ पे कंट्रोल प्लस एफ दबा के डाल दो, आपको मिल जाएगा। या फिर आप एक एक करके जो भी आपके कॉलेज का कोड है वो गूगल पे सर्च कर लो और यहाँ पे वो कॉलेज कोड सर्च कर लो, ठीक है, तो आपको मिल जाएगा, ठीक है। जैसे ये Marathwada Mitra Mandal college of engineering Karve Nagar, तो सिक्स थाउजेंड के सिक्स थाउजेंड ये जो है ना कोड, इसके नीचे से आपको पुणे के कॉलेजेस मिलेंगे, तो वो देख लेना, okay. Modern society college of अच्छा है भाई। रायसोनी आईटी ले लूँ क्या? ले सकते हो भाई। के के बाग नासिक मिला है बेटरमेंट के लिए, एंजल वैश के के बाग भी अच्छा कॉलेज है भाई। जो आप कैप राउंड टू के लिए लिस्ट बनाओगे उसमें आपका कैप राउंड वन में अलॉट हुआ कॉलेज सबसे लास्ट में डालना, वो अपने आप ही रहता है भाई वहाँ पे, ठीक है। तो आपको डालने की कोई ज़रूरत नहीं है, वो अपने आप पहले से ही वहाँ पे सबसे एंड में आ जाता है जैसे आप कंफर्म करोगे तो, ठीक है।
फिर है भाई फर्स्ट कैप में डी एस वाई नहीं मिला, सेकंड फॉर्म कैसे भरे? ऐसे भरना जिसमें कुछ कॉलेजेस ऐसे भी डालना जिनका कट ऑफ आपके आसपास हो, ठीक है, आपके परसेंटाइल के तो मिल जाएगा। मैं बनाता हूँ अभी, जैसे ही आएगा ना तो बनाता हूँ वीडियो। भैया मुझे गोदावरी शिक्षण संस्था इंस्टीट्यूट ऑफ फार्मेसी मिला है, लेकिन मुझे वो इतना अच्छा नहीं लगा, तो मैं क्या करूँ? बेटरमेंट के लिए जाओ। बाटू कॉलेज कौन सा है पता नहीं भाई, यूनिवर्सिटी पता है हमें। सर कैप टू साठी कॉलेज पार्ट टाकल्या येतात का की आधीच? कैप टू के लिए आप मतलब चेंज कर सकते हो, ठीक है, जो आपका पहले से रहता है वैसा रहता है, अगर उसमें चेंजेस करना है तो आप कर सकते हो। जी एस रायसोनी सेवेंटी वन परसेंटाइल पर मिल सकता है क्या? कास्ट वीजे मिल सकता है अगर आप सही से फॉर्म भरते हो तो, क्योंकि कट ऑफ तो है कुछ कुछ ब्रांच का, ब्रांचेस देखो सही से, ठीक है भाई। रामदेव बाबा सी एस बढ़िया है भाई, वालचंद कॉलेज ठीक है, Sinhagad institute of tech Lonavala का प्लेसमेंट देखो, सिंहगढ़ कॉलेजेस के प्लेसमेंट अच्छे रहते हैं क्योंकि पूरे कैंपस का एक मतलब पूरे ब्रांचेस का एक ही कैंपस में प्लेसमेंट होता है, तो अपॉर्चुनिटी सही रहती है, बस आपको आना चाहिए, आपको प्लेसमेंट मिल जाएगा, इतना तो पक्का होता है, ठीक है। G S Raisoni college of engineering Nagpur Midnar का एटी सेवन पॉइंट मिल सकता है भाई। अरे भाई सिविल वालों को तो आराम से मिल जाएगा, ऐसे मिल जाएगा, ऐसे मिल जाएगा भाई, वो आईसी से भी मिल सकता है। थैंक यू, आप रेफरेंस कैसे दे, इस पे वीडियो बना। ठीक है भाई, मेरे को अतरंगी भाई आपने मैसेज किया था क्या? आई थिंक किया होगा, अगर किया भी होगा तो एक बार प्लीज़ कर देना, मेरे को बात करना था बट भूल गया मैं, ठीक है भाई। प्रियदर्शनी कॉलेज ऑफ ना, देखो मेरे को जब मैं फॉर्म जब सेकंड राउंड के लिए वीडियो बनाऊंगा तो मेरे को मतलब किसी कोई ऐसा स्टूडेंट चाहिए जो कैप राउंड टू के लिए अप्लाई कर रहा हो, ठीक है, ताकि मैं आपको डेमो दे के बता पाऊँ कि कैसे आपको फॉर्म जो है वो भरना है। तो कोई अगर हेल्प कर सकता है तो please I will definitely personally help you, बस आपको मेरी थोड़ी हेल्प करना होगा। इंस्टाग्राम पे भाई मैसेज कर दो जिनको भी मतलब इंटरेस्ट है, मैं भी आपकी हेल्प कर दूँगा, कट ऑफ भी दे दूँगा, ठीक है। ये हमारी इंस्टाग्राम आई है, अगर फॉलो नहीं किया होगा तो कर दो, काम की चीज़ों काम के लोगों को फॉलो किया करो, वरना तो आपने दस बीस मेन पेजेस को फॉलो किया ही होगा, इसकी मैं आपको गारंटी देता हूँ, ठीक है। तो आपके काम में आऊँगा मैं, तो कर सकते हो follow, okay. D Y Patil Pimpri, Pimpri का अच्छा है भाई, क्योंकि उसमें डी वाई पाटिल में जो प्लेसमेंट है वो अच्छे खासे आते हैं। लो परसेंट लो परसेंटेज वाले कॉलेज कैसे पता करें सिविल Engineering? देखो लो परसेंटेज वाले अगर आपको पता करना है ना तो एक काम करो, क्या करो, जो भी जो भी डिस्ट्रिक्ट में आपको कॉलेज चाहिए, ठीक है, अगर नागपुर में चाहिए तो नागपुर का कोड चार हज़ार के नीचे से स्टार्ट होता है, ठीक है, मतलब चार हज़ार के नीचे के आप कॉलेजेस देखोगे तो नागपुर चार हज़ार ये क्या बोलते हैं इंस्टीट्यूट कोड के नीचे देखोगे तो नागपुर के आएंगे, ठीक है। तो एक एक कॉलेज देखो कितना कट ऑफ जा रहा है, पता चल जाएगा भाई। Sir Gajanan Shegaon branch C S seventy one percentile पर मिल सकता है क्या? श्री गजानन अब वो कट ऑफ पे अगर आसपास रहेगा तो मिल जाएगा।
Shri Saraswati college of engineering Kharghar चलेगा क्या ये? अगर वही ऑप्शन है तो फिर लो, नहीं तो फिर बेटर और जा सकते हो। Government college of engineering Nagpur मिलेगा क्या? नाइन्टी टू पॉइंट सिविल को मिल सकता है भाई, क्योंकि देखो सिविल का मैंने डायरेक्ट सेकेंड ईयर का कट ऑफ नहीं देखा, बट मैंने फर्स्ट ईयर Engineering का देखा तो 88 के आसपास था, तो मे बी डायरेक्ट सेकेंड ईयर को मिले। अब प्रॉब्लम क्या है कि डायरेक्ट सेकेंड ईयर के सीट्स कम होती है ना, इसलिए कट ऑफ और हाई रहता है। कट ऑफ देखो, अगर सीट्स रही तो मिल जाएगा, क्योंकि सिविल के लिए उतना कॉम्पिटिशन नहीं रहेगा। Doctor Ambedkar technology linear electrical engine लगाया, ठीक है भाई, अगर बेटरमेंट चाहते हो तो और भी अच्छा लग सकता है। एसी पटेल ठीक है। फर्स्ट ईयर में कॉलेज कोडिंग कहाँ से सीखे भाई? बहुत सारे चैनल है, वो सब वीडियो मिल जाएंगे भाई, तुम टेंशन मत लो, बस पहले एडमिशन होने दो, उसके बाद तुमको मैं प्लेसमेंट बताऊँ, ये बताऊँ क्या बोलते हैं, पहले तो सिलेबस बताऊँगा, फिर उसके बाद कौन से सब्जेक्ट के लिए कौन सी बुक्स वापरना वो बता दूंगा, फिर आ, पेपर पैटर्न सबसे इम्पोर्टेंट वो भी बता दूंगा, क्योंकि ऑफलाइन में पेपर पैटर्न हार्ड रहता है, आपको कोई भी प्रैक्टिस नहीं है ट्वेल्थ में प्रेशर हैंडल करने की, और Engineering में थोड़ा टफ रहता है भाई, अगर पढ़ाई नहीं करोगे सही से तो थोड़ा टफ और हो जाएगा। तो कैसे करना है सब बताएंगे। मैं स्पेशली पुणे नागपुर को तो हम और भी अच्छे से बताएंगे, क्योंकि पुणे में अभी तक जो एग्जामिनेशन हुई है 2019 का जो पैटर्न है पुणे का, वो भी का सबसे नया पैटर्न है, और उसकी ऑफलाइन की एग्जामिनेशन बस एक ही ऑफलाइन एग्जामिनेशन हुई है, और बाकी सारी जो एग्जामिनेशन है वो ऑफलाइन हुई है, ऑनलाइन हुई है। तो जो एक ऑफलाइन एग्जामिनेशन हुई थी वो मैंने दी थी, क्योंकि तब मैंने एडमिशन लिया था, तो अपने को सारा एक्सपीरियंस है। तो टेंशन मत लो भाई, आप सही हाथों में हो, बस फॉलो करते रहना, बेल आइकन दबा के रखना, सारे अपडेट्स मिल रहे होंगे, ठीक है। Sir should I choose Priyadarshini IT और रायसोनी डेटा साइंस? दोनों सही है, रायसोनी में और बढ़िया रहेगा डेटा साइंस, ठीक है, ले सकते हो। IT भी सही है, दोनों अच्छा है। अगर स्पेसिफिक डेटा साइंस नहीं लेना तो IT के लिए जा सकते हो, बट रायसोनी कॉलेज अच्छा है। फिर है भाई आपका नंबर दो भाई, बड़ी प्रॉब्लम हो गई है, M C C E T form edit करना है, बहुत ग्रीवेंस ऑप्शन बंद हो चुका है भाई, इंस्टाग्राम पे मैसेज करना भाई। 95.51 है वी आई टी में ई एन टी सी मिलेगा क्या? कट ऑफ आसपास रहेंगे तो मिलेगा, अगर नहीं रहेगा तो फिर नहीं मिलेगा भाई। सीट्स डिपेंड करता है सीट्स पे भी। सरस्वती बकवास कॉलेज है, I am from college of Saraswati, I am taking admission in Sipna college Amravati, Saraswati खाली सिविल ब्रांच। देखो भाई सुन लो, सरस्वती कॉलेज के बारे में ऐसे टिप्पणी मिली है, तो सिपना कॉलेज अच्छा है, ये तो पक्का है भाई। प्लीज़ बताओ पहले जो लो कॉलेज डालूँ का हाई से लो? भाई हाई से लो डालो, ठीक है, ताकि सही कॉलेज लगे। लो से हाई डालोगे तो लो वाला पहले ही लग जाएगा, इतना तो लगाओ भाई, थोड़ा तो लगाओ। देखो वो जो आपका जो भी मतलब उधर कंप्यूटर होता है वो देखता है कि ये कॉलेज का इतना है, इसको इतना है, लगेगा नहीं लगेगा, लगेगा नहीं लगेगा। अगर लो पहले ही डालोगे तो नीचे का देखेगा ही नहीं ना भाई। वो ये नहीं देखता कि आपको बहुत कौन सा बढ़िया कॉलेज लग सकता है, वो ये देखता है कि आप आपके परसेंटेज के पास कौन सा कॉलेज लग जाता है। ऐसा नहीं देखता है यार ये तो मेरे घर के पास रहता है, इसको मैं जो अच्छा कॉलेज रहेगा वही लगाऊंगा, ऐसा नहीं होता भाई, ठीक है। ए सी पाटिल खारेगा ई एन टी सी, तो क्या उसका क्या, अगर वो लगाए तो ठीक है। सर आपने आपका एजुकेशन नहीं बताया भाई, मैं थर्ड ईयर का स्टूडेंट हूँ, सी एस ई मेरी ब्रांच है। फिर M E S C O U college Pune, भाई फुल फॉर्म तो लिखने की थोड़ी तकलीफ करो। सिविल में सेवेंटी सेवन है नागपुर केला कॉलेज नाउ बोलो टॉप टेन में के भाई सारे कॉलेजेस ऑलमोस्ट लग जाएंगे, वाई सी सी बी में भी लग जाए अगर कट ऑफ देख लेना, मैंने वीडियो बनाया है क्योंकि बहुत कम कट ऑफ है इस बार। सिविल के तो स्पेशली रायसोनी में भी मिल जाए। भैया eighty five point one percentile open category ASIMS में ई एन टी सी मिला, but I need C S N I T, go for betterment bro. D Y Patil Talegaon college कैसा है, ठीक है। जो आप दो के लिए लिस्ट बनाओगे उसमें आपका अरे कैप राउंड में अलॉट हुआ कॉलेज, अरे हाँ भाई नीचे आ जाएगा अपने आप, आपको नहीं डालना पड़ेगा भाई। मराठवाड़ा मित्र मंडल versus D Y Patil Pimpri, Pimpri का ले सकते हो, अच्छा है। एटी नाइन पॉइंट नाइन्टी में नासिक में कौन से कॉलेज डालूँ कैप राउंड टू में? भाई जो आपके आसपास है कट ऑफ के वो आप डाल सकते हो, लगने के ज़्यादा चांसेस रहेंगे, बट कट ऑफ चेक करना क्योंकि इस बार कट ऑफ अभी सेकेंड राउंड में थोड़े कम भी हो सकते हैं, तो अच्छे से मतलब हाई टू लो डालना, ठीक है। सपोज आपको एटी नाइन है तो आप नाइन्टी टू से स्टार्ट कर सकते हो, ninety two, ninety one, ninety one point five, eight, ninety, eighty nine, ऐसे ऐसे करते करते मतलब कॉलेज तो लग ही जाएगा ऐसा। दादा मिनी मैंने सी ई टीचे ॲप्लिकेशन ओपनमध्ये फिल केला आहे का ओपन कॉलेजमध्ये डॉक्यूमेंट सबमिट करून ओ बी सीमध्ये? देखो भाई जिससे अप्लाई करोगे वही कॉलेज में जाके कुछ चेंज नहीं होता है, ठीक है, वो सब पोर्टल पे ही होता है। राम सही है भाई निखिलेश भाई। रायसोनी में कैप राउंड में ओ बी सी एस सी वाले बच्चों को माइनॉरिटी में कैसे एडमिशन मिलेगा? देखो यार उनका पूरा भलता ही सिस्टम है, माइनॉरिटी की सीट ऑलमोस्ट खाली ही रहती है, वो फिर स्पॉट एडमिशन या फिर मैनेजमेंट में डाल के दे देते हैं भाई, ऐसा होता है। रामदेव बाबा नागपुर में ठीक है, मुझे वी आई टी मिला है सी ओ ई पी के लिए, बेटरमेंट ट्राई करो भाई, करो, मज़े है। कौन से कॉलेज में थर्ड ईयर कर रहे हो, थोड़ा खुल के बताओ भाई। Sinhagad institute of technology Lonavala. भैया which college should I put in second round in Pune? भाई डिपेंड्स ऑन योर परसेंटाइल, अगर टॉप ट्वेंटी देखना है तो ये देख लो, पता चल जाएगा। Priyadarshini college Nagpur versus K D K I T branch, दोनों अच्छे हैं भाई, दोनों मतलब आसपास ही है, बट जो प्रियदर्शनी का कट ऑफ है वो ऊपर जा रहा है इस बार, तो थोड़ा प्रेफरेंस देना पड़ेगा। प्लेसमेंट उसी दिन चेक किए थे, बताया था मैंने आपको, ठीक है।
प्लेसमेंट का तो उसी दिन हमने आपको बता दिया था, मतलब वो स्ट्रीम में बहुत उसका थंबनेल चेंज करना पड़ेगा क्योंकि उसमें हमने प्लेसमेंट चेक किए थे। सिविल ब्रांच में लिए सी ओ ई पी में, ये मैं यही प्रीफर करूँ, सी एस I T के लिए जाओ दूसरे कॉलेज में। भाई सी ओ ई पी में रहो, बहुत ख़तरनाक कॉलेज है, अगर सही से करोगे ना तो लमसम पैकेज भी मिल सकता है। E W S seat vacant रही तो ओ बी सी को मिलती है क्या? अगर देखो भाई सीट वैकेंट रही तो कोई भी किसी को भी मिल सकती है, सीट टाइप कोई भी मिलती है, ठीक है। तो उसका आप मत देखो, आप सही से अपना जो फॉर्म है वो फिल करो, बाकी की चिंता वो साइट वाले करेंगे, ठीक है। आप सही से बस फॉर्म भरो। वाई सी सी मैकेनिकल ठीक है भाई। Sir modern education society college अच्छा है, अच्छा कॉलेज है मॉडर्न वाला भी, ठीक है। और गाइज हमारा और एक चैनल भी है, तो वो अगर आपने अभी तक चेकआउट नहीं किया तो ज़रूर से चेकआउट करना। मैं ज़्यादा बताता तो नहीं हूँ बट बता रहा हूँ आज, तो देखा नहीं होगा तो देखना, ठीक है। कहाँ गया अपना चैनल? ये है गाइज हमारा दूसरा चैनल, तो ये देखा नहीं होगा तो ज़रूर देखना। यहाँ पे हम काफ़ी सारे शूज़ के अनबॉक्सिंग वीडियोस डालते हैं, प्लस काफ़ी सारे व्लॉग्स भी पहले हमने डाले थे, तो अगर आपको चेकआउट करना है तो जाके देख सकते हो, मज़ा आएगा आपको, ठीक है। थोड़ा माइंड भी फ्रेश हो जाएगा, तो देखा नहीं होगा तो ज़रूर से, और स्पेशली जो नागपुर के लोग हैं वो तो ज़रूर देखना भाई, ठीक है। तो लिंक हमने दे दी है, जाके देख सकते हो भाई। कहाँ गई हमारी लिंक? अरे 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 भाग गई, ठीक है। तो लिंक लिंक रुक ही नहीं रही अपनी तो। हम्म, ये रही रिप्लेस्ड। वाईसीसी कंप्यूटर टेक्नोलॉजी मिलेगा क्या 82? भाई आज ही हमने कट ऑफ डाली है लिस्ट, देख लो चेक करके, वीडियो बनाया है भाई, देखो ना यार, नागपुर वाले लोग देखा करो भाई, आपके लिए सबसे पहले बनाते हैं, कमाल करते हो बेटी। AI and machine learning branch कैसी है? ठीक रहेगी भाई। देखो अभी जैसे फ्यूचर में देख रहा हूँ, ठीक है, फ्यूचर में ए I am L इनको रहेगा, स्कोप रहेगा, बट एक चीज़ है ये स्पेसिफाइड ब्रांच है, ठीक है। स्पेसिफाइड ब्रांच में से बहुत बड़ी ओपनिंग्स नहीं आएगी, बट एक चीज़ है कि जब ओपनिंग्स आएगी तो अच्छी खासी आएगी, तो स्कोप तो है। इंडियन एजुकेशन कैटेगरी वाइज क्यों काम करता है? अब भाई इसका बारे में मुझे नहीं पता, आपको पता है कि इससे कितना लॉस होता है स्टूडेंट्स का। सबको सेम कर देना चाहिए, ख़त्म काम। जिसको अच्छे पर सबके रैंक वाइज ले लो ना, सी एस सी का कट ऑफ कम है, एन टी का उससे भी कम है, उनको कम में ज़्यादा मिल जाता है। फिर ओपन वाले को बेचारों को इतने परसेंट लेने के बाद भी अच्छा कॉलेज नहीं मिलता है। ऐसा है भाई, इसमें इसमें क्यों ऐसा भाई, हमने कौन सा गुनाह किया है? Asims versus modern education society, you can go for Asims. Mumbai में आईटी मिल सकता है कि फिफ्टी पे मिल सकता है भाई। देखो अब कॉलेज उतना ये नहीं मिलेगा, सीधी सी बात है।
और सिम्स आई ओ टी कॉलेज कैसा है, ले सकते हो अगर वही है ऑप्शन तो। ब्रो एटी पर क्लोज हुआ है सी सी एस तो कैप में दो में सेवेंटी फाइव, इतना कम होने के चांसेस तो कम लग रहे हैं, बट सीट्स रहेगी तो मे भी मिल जाए, बट इतना कम होना मुश्किल होता है। मुझे V I T Pune C S भेटला आहे, वालचंद भेटले का सेकेंड राउंडला? ट्राई करो भाई, वालचंद मिलता है तो बहुत बढ़िया रहेगा, फीस भी कम है, प्लस प्लेसमेंट बहुत ख़तरनाक है। विच यूनिवर्सिटी से गुड नागपुर और अमरावती? नागपुर बोल सक मतलब ठीक है, दोनों इतने भी खास नहीं है, सबसे बेस्ट पुणे है भाई। Priyadarshini college Nagpur IT branch placement है क्या? आईटी में तो रहेंगे भाई, टेंशन नहीं आईटी वालों को। सर कैप में प्रियदर्शनी कॉलेज ऑफ Engineering लगा है सिटी में, चलेगा चलेगा। इंस्टीट्यूट लेवल फॉर्म भरे मैं बताओ, क्यों भाई पैसे खर्च करने चाहते हो खुद के? आपने जो कॉलेज डिस्प्ले किया है वो रैंक वाइज है क्या? हाँ भाई वो सी एस के रैंक वाइज है पिछले साल के, ठीक है, तो पिछले साल के इस साल के थोड़े चेंज हो सकते हैं, बट तब भी ऐसे ही रहेंगे। कॉलेज कौन सा है? मेरा सिंहगढ़ लोनावाला कैंपस, टॉप करो कास्ट के लिए बोलना इट्स अगेंस्ट। देखो भाई एजुकेशन में मुझे नहीं लगता ऐसा कुछ रहना चाहिए, अब है तो हम कुछ नहीं कर सकते भाई। ओपन की सीट बाकी कैटेगरी वालों को देते हैं क्या? ऐसा हो सकता है अगर सीट्स वैकेंट रही तो मे भी हो जाए। भाई 52.2 परसेंटाइल राउंड वन में S B Jain electrical T F W S लगा। राउंड टू में अगर कोई टी एफ डब्ल्यू एस की सीट छोड़ेगा तो पलोटी ए एन टी सी में इलेक्ट्रिकल लगे क्या? क्या मेरे को नहीं लगता भाई टी एफ डब्ल्यू एस में कोई सीट छोड़ेगा, और बहुत ही रेयर लोग छोड़ते हैं, मिलना बहुत मुश्किल होता है टी एफ डब्ल्यू एस की सीट, अगर मिलती है तो फीस बहुत कम हो जाती है भाई, तो इसका फ़ायदा ले लो भाई। बेटरमेंट के लिए जाओगे तो टी एफ डब्ल्यू एस की छूट गई तो प्रॉब्लम होगा। सिंहगढ़ कॉलेज कैसा है भाई? बहुत सारे कॉलेजेस है, पहले तो वो जान लो कि कितने कॉलेजेस है। Sinhagad Lonavala C S I T के लिए ठीक है भाई, मिलता है तो ठीक है, अगर वो उतने ही परसेंटाइल है तो सी एस आई टी के लिए तो अच्छा है। वालचंद कॉलेज सोलापुर कैसा है? ठीक है। जिनका एडमिशन नहीं होगा सेकेंड राउंड में वो क्या करे? कुछ नहीं, स्पॉट राउंड होगा तो उसमें ट्राई करो, नहीं तो फिर मैनेजमेंट तो है ही। मुंबई में आईटी मिल सकता है क्या फिफ्टी परसेंटाइल में? बताया भाई। भैया आप कहाँ से हो? नागपुर। ठीक है। इस प्लेसमेंट ऑफ प्रियदर्शी मैकेनिक मैकेनिकल के लिए उतनी नहीं है भाई प्लेसमेंट, जो भी एवरेज कॉलेज है उधर नहीं है कुछ भी। आईटी में प्लेसमेंट होता है ज़्यादातर मैकेनिकल सिविल वालों का, जिनका सेकंड राउंड में एडमिशन नहीं बताया। भाई मेरा क्वेश्चन का रिप्लाई क्यों नहीं दे रहे हो भाई प्लीज़? भाई दिया ना भाई, कमाल करते हो। अब यही पढ़ा मैंने, टी एफ डब्ल्यू एस नहीं था ना। अब देखो भाई जिनके मतलब ऐसा मैंने सुना है कि जिन कॉलेजेस में पिछले बार फिफ्टी परसेंट से भी कम एडमिशन थे वहाँ पे टी एफ डब्ल्यू एस की सीट्स नहीं है।
फिफ्टी परसेंट में आ रहा है नागपुर में सी एस ले लो कौन सा भाई आज ही बनाया वीडियो, जाके देख लो, पता चल जाएगा कट ऑफ वाला। मेरी branch computer science and engineering. Sir K D K T F W S कैसा है? टी एफ डब्ल्यू एस कैसा है मतलब भाई टी एफ डब्ल्यू एस कोई ब्रांच थोड़ी है, वो कैटेगरी है, कमाल करते हो। ओपन में सीट मिलने पर हम ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट दिखा के फ़ीस कम होगी क्या? अगर आप आपने ई डब्ल्यू एस से अप्लाई किया और सीट टाइप ओपन मिला है तो मिल जाएगा कंसेशन। प्लेसमेंट कैसे चेक करें? ऑफिशियल वेबसाइट पे प्लेसमेंट सेक्शन में जाओ, मिल जाएगा। Fifty eight percentile pharmacy college मिलेगा क्या अमरावती में? देखना पड़ेगा यार, कट ऑफ थोड़ा कम ही है आपका तो। How is Sinhagad Kashipur? ठीक है। तुलसीराम गायकवाड़ पाटिल कॉलेज कैसा है? कॉलेज है ब्रो, कैप वन में मिला, मतलब टॉप टेन में तो नहीं आता है। बनाया है मैंने पुणे के टॉप कॉलेजेस पे, देख सकते हो वीडियो। रायसोनी बेस्ट की पलोटी डी एस वाई के लिए सिविल Engineering, सिविल Engineering के लिए प्लेसमेंट बहुत कम है भाई, ठीक है, पहले बता दे रहा हूँ, नहीं तो बोलोगे आपने बताया था, बट करना ही है तो रायसोनी और पलोटी दोनों अच्छा है, जो मिलता है ले सकते हो। ठीक है गाइस, तो इस स्ट्रीम में इतना ही रखते हैं, ठीक है, मिलते हैं कल, क्योंकि कल वैकेंसी सीट आएगी तो जैसे ही आएगी मैं वीडियो बना दूंगा। CapRound 2 का फॉर्म कैसे भरना है और कैसे कॉलेज नेम डालना है वो बताता हूँ मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में वगैरह, ठीक है। और जिन्होंने गाइस हमारा दूसरा चैनल देखा नहीं होगा तो एक बार जाके देख लेना। जल्दी मैं गिव अवे का अनाउंस करूँगा, क्योंकि इतने शूज़ अनबॉक्स करने के बाद अब गिव अवे करने की बारी आई है, ठीक है। तो जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया वो जाके सब्सक्राइब कर सकते हो, इनिशियल सब्सक्राइब करने का फ़ायदा आपको मिल सकता है, तो जल्दी आ सकता है गिव अवे, ठीक है। तो ये अपना चैनल है, नाम तो देख सकते हो, कहीं पे भी सर्च करो मिल जाएगा, गूगल पे भी कर लो मिल जाएगा, ठीक है। तो मिलते हैं गाइस फिर नेक्स्ट स्ट्रीम में। Bye, good night, take care, sweet dreams, all the best for your admissions.